नमस्कार दोस्तों, wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि कल की expiry किस लेवल पे हो सकती है और मार्केट का सेंटीमेंट किस डायरेक्शन में ज़्यादा फेवर करेगा कल को, तो इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो, आज की क्लोजिंग ऑलमोस्ट कल के लेवल पे ही nifty क्लोज हुआ है। कह सकते हैं पंद्रह हज़ार छः सौ का और पंद्रह हज़ार पाँच सौ का जिन लोगों ने शॉर्ट स्ट्रेडल बेच रखे हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पे मार्केट उसी रेंज में ही घुमाया जा रहा है। तो अगर हम समझने की कोशिश करें कल क्या हो सकता है, इस चीज़ को हम समझें तो देखो कल अगर ऑप्शन चेन के हिसाब से देखें तो पंद्रह हज़ार छः सौ की जो कॉल है ये एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है, दिख रहा है क्लियरली। यहाँ पे five four seven eight eight contract यहाँ पे खड़े हैं और पंद्रह हज़ार पाँच सौ की बात करते हैं तो चौबीस हज़ार नौ सौ पंद्रह कॉन्ट्रैक्ट कॉल साइड पे खड़े हैं। पंद्रह हज़ार पाँच सौ की जो पुट है वहाँ पे आप देख सकते हो four nine five seven two contract खड़े हैं। पंद्रह हज़ार छः सौ की जो कॉल है वहाँ पे चौबीस हज़ार छः सौ साठ कॉन्ट्रैक्ट खड़े हैं। अब यहाँ पे देखो सबसे बड़ा जो रोल आ रहा है वो सबसे बड़ा रोल एक ही है nifty को होल्ड कराने का, वो है रिलायंस का। रिलायंस कंटिन्यू पिछले अगर देखा जाए तो तीन से चार ट्रेडिंग सेशन में कंटिन्यूसली स्ट्रॉन्ग रहा है और आज के दिन में भी जब लग रहा था कि मार्केट एक कह सकते हैं एक सेंटीमेंट थोड़ा सा नेगेटिव कर सकता है, पंद्रह हज़ार पाँच सौ के नीचे हम कंटिन्यू ट्रेड किए और अगर उसके नीचे क्लोज आ जाती तो एक कह सकते थे कि यहाँ पे एक सेंटीमेंट नेगेटिव होता हुआ दिखाई देता थोड़े दिन के लिए, दो तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए, या फिर हम पंद्रह हज़ार दो सौ पचास की तरफ बढ़ सकते थे। लेकिन रिलायंस ने आज फिर nifty को बचाया और एंड में रिलायंस के अंदर काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, जिसमें कि अगर देखा जाए तो nifty का सबसे बड़ा हैवी वेट है रिलायंस, साथ ही साथ H D F C bank ने और कोटक महिंद्रा बैंक ने नीचे से जो रिकवरी दिखाई उससे Bank Nifty भी काफ़ी अच्छा ऊपर ऑलमोस्ट हरे निशान में जाके बंद हुआ। S B I continuously result के बाद से स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो जिसकी वजह से क्या हो रहा है Bank Nifty को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। हालांकि देखा जाए तो अभी भी Bank Nifty अपने लाइफ टाइम हाई से ऑलमोस्ट दो हज़ार ढाई हज़ार पॉइंट दूर है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सा यहाँ पे नीचे Bank Nifty को भी सपोर्ट मिल रहा है। जो भी वीकनेस आ रही है वो इंट्राडे के हिसाब से ही आ रही है। अब कल क्या हो सकता है इस चीज़ को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखो सबसे पहले देखो nifty के लिए अगर मैं बात करूँ तो nifty कहीं ना कहीं आपको इसी रेंज में ही ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। पंद्रह हज़ार सात सौ ले लो अपर रेंज और नीचे आप लोअर रेंज लेना चाहो तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीस ले सकते हो। आज हमने ये लेवल तोड़ के हम इसके नीचे सुबह सुबह ट्रेड कर रहे थे, लेकिन एंड में ये आप देख रहे हो ये रिकवरी काफ़ी शानदार देखने को मिली मार्केट के अंदर।
कल के ट्रेडिंग सेशन में इंपॉर्टेंट चीज़ रह सकती है Bank Nifty. Bank Nifty पे आपको फोकस ज़रूर करना चाहिए कल के ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि Bank Nifty में एंड में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली। और दूसरी चीज़ है कि जहाँ पे nifty कंटिन्यूसली देखो लो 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 पे बनाते जा रहा था, वहाँ पे Bank Nifty होल्ड कर रहा था। तो ये क्लियर इंडिकेशन दिख रहा है कि Bank Nifty में एक अच्छा मूवमेंट बन सकता है कल के ट्रेडिंग सेशन में। तो कल आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर 35,500 के ऊपर या 35,400 के ऊपर निकलता है तो एक 300 से 400 पॉइंट का मूवमेंट हो सकता है, तो उसके लिए आप पहले से ही प्रिपेयर रहिएगा। 35,500 के ऊपर ट्रेड करता रहता है तो आपको ऊपर की तरफ फिर थोड़ा सा और 35,700, 35,900 तक या 36,000 तक Bank Nifty जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और इसमें जो सबसे बड़ा पार्टिसिपेंट कर सकते हैं वो H D F C bank, S B I, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। साथ ही साथ में यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकता है। तो Bank Nifty पे थोड़ा सा फोकस करिएगा, एक अच्छी खासी यहाँ पे उछाल देखने को मिल सकता है। एक, एक कह सकते हैं एक ट्रेंडिंग सीरीज भी हो सकती है, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट देखो ऊपर गए, ऊपर से हमने करेक्शन दिखाया और एंड में ये मूवमेंट आया है। तो एंड का मूवमेंट क्या होता है, नॉर्मली ये कंटिन्यू होता है। कल अगर मार्केट फ्लैट खुलता है और फिर ये ऊपर की तरफ बढ़ता है, देखो बड़ा गैप अप हो गया, मान लो पैंतीस हज़ार छः सौ सात सौ के लेवल पे खुल गया, तो फिर ये इसी रेंज के अंदर कहीं ना कहीं वॉलेटाइल हो जाएगा। लेकिन अगर फ्लैट खुल के ये ऊपर की तरफ बढ़ता है तो एक ट्रेंडिंग मार्केट बन सकता है और उस पर आपको फोकस ज़रूर करना चाहिए। लाइफ टाइम हाई की अगर Bank Nifty की बात करें तो अभी जो लाइफ टाइम हाई बना था आपका 37,700 का बना था और अभी हम 35,400 पे हैं। तो काफ़ी एक कह सकते हैं डिस्टेंस ट्रैवल करनी है, तो उस पर आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। दो हज़ार, दो हज़ार दो सौ पॉइंट की डिस्टेंस है, तो इसमें जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो स्टॉक Bank Nifty में ऊपर जाने में पार्टिसिपेट अभी तक नहीं कर रहे थे, आप उन पे ज़रूर फोकस रख सकते हो। उसमें जो सबसे बड़ा इस महीने के लिए जो मेरे को एक अपॉर्चुनिटी जो दिख रही है वो थोड़ी सी कोटक महिंद्रा बैंक हो गया आपका, एस बी आई हो गया, इनमें दिख रही है, क्योंकि नीचे से H D F C bank और एक्सिस बैंक, आई सी आई सी आई बैंक ने काफ़ी अच्छा पार्टिसिपेट कर दिया है, तो इन पे आपको ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। अगर ग्लोबल मार्केट की बात करें तो हम देखो डाउ फ्यूचर अभी करीब करीब आपको ये दिख रहा है 84 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है, ये देखो। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो देखो कल भी ये ऊपर गया था लेकिन सेलिंग आ गई थी, तो कहीं ना कहीं ये भी यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है। 1 2 3 4 5, 5 ट्रेडिंग सेशन से यहाँ पे कंसोलिडेशन दिख रहा है, तो इस पे आपको नज़र रखना है। हो सकता है आज एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन यहाँ पे देखने को मिले ये 5-6 दिन के कंसोलिडेशन के बाद, उसी के हिसाब से हमारा मार्केट यहाँ पे रिएक्ट करता हुआ दिखाई देगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।